नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं 2016 की एक चाइनिश होरर फिल्म के बारे में जिसका नाम है Lost Minds, फिल्म की सरुवात होती है एंकिंग और वी वेन नाम के एक सुकी साधी सुदा कपल से वे सालों से कोशिश कर रहे हैं की उनका संतान हो लेकिन कोई फाइदा नहीं इस असरफलता का बोज और मदर इनलों का लगातार दबाव एंकिंग की मानसिक स्तिती को कमज़र करता जाता है एक दिन वे एक अनाथालई से एक छोटी लड़की जिन जिन को गोद लेके अपने घर लाते है जिन जिन के आने के बाद एंकिंग को लगता है कि जैसे उसका अतित उसे परिशान करने लगा है उसे परिशान करने वाले द्रस्य बयानक आवाजे और अजीबों गरिब गटनाए होने लगती है सुरू में लगता है कि एंकिंग की ये समस्याए मानसिक दबाव की वज़े से लेकिन जिन दिन का व्यवार भी दिरे दिरे अजीब होने लगता है वा अकेले में बाते करती है अदस्चे लोगों से खेलती है और एंकिंग को डराने वाली नरसरी रायूंगाती है अब एंकिंग को यकिन होने लगता है कि जिन जिन किसी अंदेरे बल से जूरी हुई है जिन जिन के पिसले परिवार के बारे में छान बिन करने पर पता चलता है कि कुछ साल पहले एक हाथशा होआ था जिसमें उनके माता पिता की मोथ हो गए थी एंकिंग को डनलर सताता है कि कहीं उस हादसे की आत्माई ही तो जिन जिन के जरिये उन्हें परिशान नहीं कर रहिए फिल्म का तनाव एक चरम पर पहुँच जाता है जब एंकिंग अपने अतित के बयावा सच से फेश होती है यह पता चलता है कि जिन जिन खुद एंकिंग के खोये हुए बचपन का एक तुकड़ा है जिसे एक दुखत घटना ने दफन कर दिया था लोस्ट माईंड के वाल एक डरावनी फिल्म नहीं है बलकि यह मनोवैगनारिक और पारिवारिक ड्रामा भी है फिल्म उन दमित यादो और अल्सुल्जे रहोश्यो के खोत्रों को दर्शाती है जो हमारे अतित में छिपे होते हैं यह फिल्म हमें शिकाती है कि अतित का सामना करना कितना जरूरी है चाहे कितना दर्दनाक हो दुस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा कमेंट में जरूर बताईए और हाँ इस तरह की दिल्चर्प फिल्मों के बारे में जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले